Hello friends, welcome back to my channel Mr and Mrs Thakur. Friends, आज की वीडियो बहुत ही खास है। आज मैं फटी एड़ियों से छुटकारा पाने के बहुत ही सरल नुस्खा बताने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, फटी एड़ियाँ आजकल एक आम समस्या बन गई है और ये न सिर्फ बड़े लोगों में पाई जाती है, बल्कि कम उम्र में भी फ्रेंड्स इसका हमें सामना करना पड़ता है। फ्रेंड्स, अक्सर ऐसा होता है कि हम अपने चेहरे को निखारने पर तो पूरा ध्यान देते हैं, लेकिन पैरों की केयर नहीं करते। इसी वजह से फटी एड़ियों की शिकायत हो जाती है। समय के साथ यह समस्या बढ़ती है और तब एड़ियों में दर्द के अलावा खून तक आना शुरू हो जाता है।
चलिए फ्रेंड्स, बताते हैं कि एड़ियाँ क्यों फटती हैं। अक्सर अनियमित खान पान, विटामिन ई की कमी, कैल्शियम, आयरन की पर्याप्त मात्रा न मिल पाने के कारण, थायराइड की बीमारी से, दूध का सेवन न करने से, पैर में नमी की कमी होना, अधिक गर्म पानी से नहाना, सूखे पैरों से क्रेविंग करना, विटामिन।
मिनरल्स आदि की कमी, पोषण रहित आहार का सेवन करना। ठंड के मौसम में अक्सर एड़ियाँ फट जाती हैं। बिना जूते चप्पल के चलने से भी एड़ियाँ फटती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, एड़ियों को ठीक करने और कोमल बनाने के घरेलू उपाय बताते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और साथ में जो बेल आइकॉन बटन है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको समय पर मिल सके। फ्रेंड्स, नारियल का तेल फटी एड़ियों में बहुत ही कारगर साबित होता है। रात को सोने से पहले एक बड़ा चम्मच नारियल तेल लेकर उसे फटी हुई एड़ियों पर लगाएं। चाहे तो उसे हल्का गर्म करके भी लगा सकते हैं। इसकी मसाज से थकान भी कम होगी। इसके बाद मोजा पहनकर सो जाएं। सुबह उठकर पैरों को पानी से धो लें। करीब 10 दिन तक इस उपाय को लगातार करने से एड़ियां मुलायम हो जाएंगी। ग्लिसरीन और गुलाब जल ज़्यादा फटी एड़ियों के लिए यह बेहतरीन उपाय है। दोनों ही चीज़ें एड़ियों को नमी देकर कोमल बनाती हैं। उसके लिए आपको तीन चौथाई मात्रा में गुलाब जल और एक चौथाई मात्रा में ग्लिसरीन लेकर मिश्रण बनाना है और कुछ देर तक ऐसे ही एड़ियों पर लगा रहने देना है और उसके बाद गुनगुने पानी से उसे साफ करना है। कुछ दिन तक ऐसा करने से आपको फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा।
ओट मील और जोजोबा ऑयल फटी एड़ियों को ठीक करने में बहुत ही कारगर साबित होता है। ओट मील त्वचा को निखारने का काम करता है, जबकि जोजोबा ऑयल मॉइस्चर करने का काम करता है। ओटमील पाउडर और जोजोबा ऑयल को मिलाकर एक गाढ़ा पेस्ट बना लें। इसे कुछ देर तक प्रभावित जगह पर लगाएं, फिर गुनगुने पानी से धो लें। इससे आपकी एड़ियां कोमल और मुलायम बनेंगी। फ्रेंड्स, शहद। शहद एक बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है, जो पैरों को हाइड्रेट रखने के साथ ही उनका पोषण भी करता है। पानी में आधा कप शहद मिलाकर उसमें कुछ देर तक पैरों को डुबोकर रखें। लगभग 20 मिनट बाद पैरों को बाहर निकालकर मुलायम तौलिए से हल्के हाथ से पोंछ लें। इससे आपके पैर कोमल हो जाएंगे। Friends, olive oil. Olive oil के इस्तेमाल से भी एड़ियां कोमल और मुलायम होती हैं। हथेली पर तेल की कुछ मात्रा लेकर हल्के हाथों से मसाज करें। इसके बाद पैरों को आधे घंटे के लिए वैसे ही छोड़ दें। इस प्रक्रिया को हफ्ते में एक बार ज़रूर करें। फ्रेंड्स, I hope इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और साथ में जो बेल आइकॉन बटन है उसे भी प्रेस कर दें, जिससे ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको समय पर मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.